जै मातादी नमस्ते मैं हूँ धर्मिंदर कुमार मिश्रा और आप देख रहे हैं हमारी उटूट चैनल आज की इस वीडियो में हम लोग 21 जून को लगने वाले सुरी गरहन की बारे में जानेंगे इस साल 21 जून को साल का पहला सुरी गरहन लगेगा जो रवी बार असाध अमस्या को बल्याकार सुरी गरहन लगेगा इसे कंकराकार गरहन भी कहते हैं यह सुरी गरहन देश के कुछ भागों में पून रूप से दिखाई देगा यह सुरी गरहन साल 22 का पहला सुरी गरहन भी है गरहन का समय काल 21 जून को सुबह 9 बज कर 16 मिनट से सुरू होगा इसका चरम दो पहर 12 बज के 10 मिनट पर होगा और मोक्षे दो पहर में 3 बज के 4 मिनट पर होगा इस गरहन का सुता काल 20 जून को सनी बार रात 9 बज के 15 मिनट से सुरू हो जाएगा इसी के साथ सहर के मठे मंदिर के पट भी बंध हो जाएंगे आपको पता दे कि जोतिस सास्त्री गरहन के 12 घंटे पहले और 12 घंटे बाद तक के समय को सुता काल मानते हैं जोतिसी की माने तो सुरू गरहन में गरहन लगने के 12 घंटे पहले ही भोजन कर लेना चाहिए बुढ़े, बालक, रोगी और गर्वती महिलाएं देड़ पहर 4 घंटे पहले तक खा सकते हैं गरहन के बाद नयाब भोजन बना लेना चाहिए संबव हो तो गरहन के पस्चात घर में रखा सारा पानी बदल दें कहा जाता है कि गरहन के बाद पानी दूसिस हो जाता है गरहन के कुरपरभाव से खाने पीने की बस्तुए दूसित नहों इसलिए सभी खाद पदार्थो एवं पीने के जल को तुलसी का पत्ता अत्वा कुछ डाल देनी चाहिए गरहन के समय पहने हुए अस्पर्स किये हुए बस्त्र आदि असुधवाने जाते हैं अत्वा गरहन पुड़ा होते ही पहने हुए कपड़ो साइथ असनान कर लेना चाहिए गरहन के 30 मिनट पुर्वे गंगा जल छीरक के सुधी करण कर ले